कि राधे राधे देखिए फ्रेंड मैं बना रहे हूं यहां पर ठेक हुआ जो छठ में बनता है बहुत ही असान तरीके से एकदम मुझ में घुल जाने वाला नरम ठेक हुआ कि इसको मैं बना रहे हूँ आटे से और थोड़ा से मैदा ले हूँ और इसमें रिफाइन का मोयन दे रहे हूँ अच्छे से इसको मोयन देना है जब तक आटा मुठी में बंधरिना ला ले तब तक लिखी में मिला रहे हूँ अच्छे से इसके बाद दूद में थोड़ा चीनी डालके उसको घोल लेंगे इसको दूद में ही बनाना है दूद में अच्छा लगेगा और इलाची इसमें कूट के डाल दे या बाउडर डाल दे मतलब इलाची डालना है अगर आप ड्राइफूट डालना चाहते हैं तो भी डाल सकते हैं उससे और अच्छा लगेगा मैं ड्राइफूट ने डाल रहे हूं मैं सिंपल बना रहे हूं देखिए मैं दूर में चीनी खोल ले हूं अब इसको मैं डाल रहे हूं चाननी से चानने रहे हूं ताकि इसमें कुछ हो ना मैं इसको चान के और इसमें फिर मिलाऊंगी अच्छे से गूत लूंगी एक दम बढ़िया सा नरम डू बन के तयार हो जाएगा और इसका ठेकुआ बहुत अच्छा लगेगा आप छठ में इसको बना सकते हैं छठ पूजा के लिए एक दम बेश्ट है छठ में ठेकुआ बनता ही है खस्ता अलग होता है ठेकुआ अलग होता है ठेकुआ नरम रहता है खस्ता थोड़ा टाइट रहता है एक खस्ता नहीं है ठेकुआ है इसको ठेकुआ यह बोला जाता ह अब मैं इसके छोटी छोटी लोई बना लूँगी आप इसमें को डिजाइन कर सकते हैं या जो आता है साचा उस पे भी ठुक सकते हैं मैं हाँ से यह से चमद से डिजाइन बना लूँगी देखिए इसमें डिजाइन बना ले रहे हूं बना के इसको रख ले रहे हूं फिर तेल गरम करूंगी और फ्राइए करूंगी दम धीमें आज पर धीमें आज पर फ्राइए होगा तो अच्छा हैगा देखिए पास से देख लीजी आप लोग अब इसको ऐसे न कर सकें तो साची में भी कर लेंगी तो अच्छा रहेगा जल्दी से हो जाएगा इसमें थोड़ा टाइम लगेगा देखिए मैं इसे सब बना लूँगी इसके बार तलूँगी मैं यहां पर बना के रख लिए हूँ कि दूद्ध में इसको बुथने से इसका मिठास अलग राता है कि कड़ाई रख देऊंगे इस पर तिल गरम हो जाएगा तब इसमें डालूँगी इस छोटा सा रुकड़ा डालकर देख ले रहे हूं तिल गरम हो गया है कि नहीं तो तेल अभी सेकने लाइक गरम हो गया है ज्यादा गरम में डालना है नहीं तो जल जाएगा कि मैं इसमें डाल दे रहे हूं और हलके आज पर सेकूंगी तब तक मैं इतना डाल दे रहे हैं और बाद में डालूँगी इसको धीरे धीरे फ्राइग करूँगी हम सुनेहरे रंका हो जाएगा तलने के बाद अगर आप लोग को ठेकूँआ पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक करिए सस्क्राइब करिए कमेंट करिए कैसा लगा ठेक हुए भी बताए आपको बहुत ही सिंपल और असान तरीके से बताए हूँ इसा कोई भी बना सकता है कम समान में भी बन जाएगा इसमें ज्यादा कोई समान नहीं लगेगा आटा और मैदा इससे बनेंगा मैदा नहीं भी रहेगा तो बन जाएगा सिर्फ आटे से भी बन जाएगा कि देखिए इसारा तल ले हूँ सुना रहा होने तक मैं इसको निकाल लूँगी देखिए यहां पे निकाल के रख्थे हूँ यह गरम भी अच्छा लगेगा और ठंडा भी अच्छा लगेगा वी बाई झाल को को आएगा